हेलो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Disha classes Sawaipur पर। तो आज टॉपिक है अपना 21वां घन घनाभ cube And cuboid. इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण सवाल हैं उन पर चर्चा इस वीडियो में करेंगे अपन। शुरुआत करते हैं पहले सवाल से ही। पहला सवाल है अपने सामने, कुछ घनों को चित्र में दिखाए गए अनुसार व्यवस्थित किया गया है और इसमें पूछा गया है आपसे कितने घन दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो ये प्रश्न है, चूंकि ऑप्शन में समस्या थी, मैंने एक जगह सही करने का प्रयास किया है, इसको देखते हैं अपन। जैसे सबसे पहले तो आप ये पता लगा सकते हैं इसमें कि इसमें टोटल घन कितने हैं। तो टोटल जब पता लगाएंगे तो यहाँ देखिए आप एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह और अट्ठारह, यानी कि यहाँ दो रो बनी हुई है ऐसे। तो फर्स्ट रो में अट्ठारह है, तो सेकंड रो में भी कितने होंगे, सेम है कट, यानी कि सेकंड रो में भी अट्ठारह होंगे। यानी टोटल आपके पास जो घन है वो छत्तीस है। ओके, अब जब आप ये चेक करेंगे कि कितने दिख रहे हैं, टोटल छत्तीस में से कितने आपको नजर आ रहे हैं यहाँ सामने, तो अठारह तो ये एक साइड में हो गए, क्योंकि सीधे ये इनका जो ये फेस है, ये वाला फलक है वो सबको नजर आ रहा है, या यहाँ इस फेस से आपको कुछ का पता चल रहा है। वैसे ये वाला है वो सही रूल है, काउंटिंग में अपना अठारह आ जाएगा। अब आगे काउंट करते हैं तो अठारह के बाद उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, और यहाँ जो सरफेस नजर आ रहा है थोड़ा सा इस हिसाब से टोटल जो नजर आ रहे हैं वो कितने हो गए, पच्चीस। अब टोटल पच्चीस हमें नजर आ रहे हैं और नजर नहीं आ रहे हैं उनको काउंट करना है तो टोटल माइनस कर लेंगे अपन कितने में से, टोटल में से छत्तीस में से। तो छत्तीस में से माइनस करेंगे तो छह में से पाँच गए तो एक, तीन में से दो गया तो एक, यानी जो नजर नहीं आ रहे हैं उनकी संख्या होनी चाहिए ग्यारह। और सवाल में यानी कि जो आंसर की है आपके पास उसमें दे रखा है दस, तो यहाँ हो सकता है ये वाला है इससे कोई मतलब कि मिसअंडरस्टैंडिंग हुई हो, नहीं तो आंसर है वो आप जो भी आंसर किताब में दे रखा है उसी में आप चेंज कर लेंगे। एक ऑप्शन आपका क्या होना चाहिए, ग्यारह होना चाहिए। ओके, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, एक इंच किनारे वाले लकड़ी के छोटे घनों को एक साथ रखकर तीन इंच किनारे वाला एक ठोस घन बनाया जाता है। इस बड़े घन को बाहर की ओर से पूरे लाल रंग में रंग दिया गया है। जब बड़े घन को मूल छोटे घनों में खंडित किया गया तो कितने घनों पर कोई रंग नहीं होगा। तो इसके लिए आपके पास सूत्र हैं, सारे के सारे सूत्र यहाँ मैं लिख लेता हूँ। वैसे आपने नोट कर रखे हैं तो बहुत बढ़िया बात है, अगर नोट नहीं कर रखे हैं तो नोट्स बना लेना आप। अगर कोई प्रश्न ऐसा आता है परीक्षा में जो इन सूत्रों से संभव हो सकता है, हल हो सकता है, तो आप इनसे हल कर लेंगे, याद रखें। जैसे आपको अगर कहीं टोटल घन पूछ लिया जाए कि टोटल घन कितने होंगे और भुजा दे रखी है वहां, तो वहां हो जाएगा आपका भुजा cube, ठीक है ना। मतलब भुजा cube करते ही उसमें टोटल कितने आएंगे घन ये पता चल जाएगा, जितने टुकड़े कर रखे हैं एक साइड में जो भी बनाया गया है उसके आधार पे। और फिर यहाँ यहाँ पूछा गया है जैसे कितने घनों पर कोई रंग नहीं है, तो इसके सूत्र हो जाएंगे, एक हो जाएगा कोई रंग नहीं यानी बिना रंग वाला, ठीक है। एक हो सकता है सूत्र एक फलक रंगीन, एक सूत्र हो सकता है दो फलक रंगीन, फिर एक हो सकता है तीन फलक रंगीन और चारों फलक रंगीन। तो जब टुकड़े किए जा रहे हैं और चारों फलक की बात की जाए तो उसका हमेशा उत्तर होगा जीरो, यानी कि कोई भी फलक रंगीन नहीं हो सकती। अगर टुकड़े कर रहे हैं उसमें अगर प्रश्न पूछ लिया गया कि चारों फलक कितने घनों की रंगीन होगी तो वहां पर आंसर आ जाएगा आपका जीरो, शून्य आएगा, ठीक है, हमेशा उत्तर जीरो रहेगा। तीन फलक अगर पूछा जाता है तो किसी सूत्र की आवश्यकता नहीं है, टुकड़े चाहे जितने करो, आठ ऐसे घन रहेंगे जिनकी तीन फलक, क्योंकि उसके आठ कॉर्नर होते हैं और हर एक जो कॉर्नर वाला है, जैसे एक छोटी सी आकृति यहाँ बनाकर देखते हैं अपन, इस तरह की आकृति जब बनेगी तो यहाँ किनारे कितने आएंगे, आठ आएंगे इस तरह से। तो ये हमेशा इसके तीनों फलक रंगीन रहेगी और तीनों फलक रंगीन रहेगी इस प्रकार हर शीर्ष पर रहेगी, तो टोटल शीर्ष हो जाएंगे आठ, तो आठ इसमें आ जाएगा। अब ये आ, मतलब सूत्र कितने बच गए आपके पास, टोटल वाला आपको पता है, वैसे घन में जो अपन आयतन ज्ञात करते हैं उस हिसाब से भी गुणा कर सकते हैं, एक cube वहां भी याद रह जाएगा। अब आपके पास है तीन सूत्र, ये तीन सूत्र आपको पक्के याद रखने हैं, है ना। जैसे यहाँ पूछा गया है आपको बिना रंग वाला, तो इसमें आ जाएगा आपका x minus दो का cube, x minus दो का cube, मतलब x का मतलब हो गया जो भुजा है वो, उसमें से दो घटाना है, फिर उसका आपको घन ज्ञात करना है, ठीक है। आगे एक फलक अगर आप रंगीन चाहते हैं तो यहाँ सूत्र हो जाएगा आपका छह एक्स माइनस दो की घात दो, छह एक्स माइनस दो की घात दो, यानी कि सेम यही सूत्र है, वापस से लिखना है। अब यहाँ cube था, अब यहाँ स्क्वायर आ गया और बाहर की तरफ क्या लिख दिया आपने, छह लिख दिया, और इसमें छह से आगे थोड़ा चले जाएंगे, डबल कर देंगे, बारह हो जाएगा और x minus आ जाएगा यहाँ पर दो, और स्क्वायर वगैरह कुछ नहीं। तो इसको आप अगर श्रेणी वाइज भी याद करना चाहें तो मतलब सीरियल वाइज याद कर सकते हैं। यहाँ cube है, यहाँ स्क्वायर हो गया और यहाँ खत्म ही है मामला, ठीक है। यहाँ कुछ नहीं था, यहाँ छह है, यहाँ बारह हो गए, बाकी x minus दो, x minus दो, x minus दो तीनों में आएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर कोई रंग नहीं के लिए चाहिए तो यहाँ पर x minus दो की घात तीन दे रखी है, तो हल करेंगे अपन तो x minus दो की घात तीन, तो x का मान तो आ जाएगा यहाँ तीन माइनस दो की घात तीन, मतलब तीन में से दो गए तो एक, एक का तो घन ज्ञात करो चाहे कुछ भी ज्ञात करो एक ही आएगा, तो बी ऑप्शन आपका इसमें सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि बी आंसर आपको देना है इसमें एक संख्या, इसके आंसर में एक संख्या आ जाएगी। ठीक है, बाकी अगर दो फलक पूछता है तो आप सूत्र लगा लेंगे दो फलक वाला, एक फलक पूछता है तो एक फलक वाला सूत्र लगा लेंगे। ओके, नेक्स्ट छठा प्रश्न देखेंगे। यूनिट घनों को जोड़कर निर्मित ठोस को विभिन्न स्थितियां प्राप्त करने के लिए घुमाया जाता है। घुमाने के बाद इनमें से कौन सी आकृति नहीं हो सकती है, आपको चेक करना है। अब आकृति आपके सामने है, यहाँ पर इस तरफ दो दे रखे हैं, इस तरफ दो दे रखे हैं और एक दे रखा है ऊपर की तरफ। यानी अगर आप लेयर वाइज बात करें तो यहाँ दो लेयर हैं, एक में चार हैं और एक लेयर में एक है। यही सेम चीज आपको इन चारों ऑप्शन में चेक करनी है कि यहाँ पर एक लेयर में चार और एक में एक आ रहा है क्या। यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर तीन इस तरफ हैं, एक इस तरफ है, एक ही लेयर में चार हैं, एक अलग है। फिर यहाँ ये वाली जो लेयर है उसमें यहाँ यहाँ देख लेते हैं, इसमें बराबर चार आ रहे हैं, एक अलग आ रहा है। यहाँ देखेंगे तो यहाँ एक लेयर में तीन है, एक लेयर में दो आ गए, ये अलग है उससे। बाकी यहाँ पर भी एक लेयर में चार हैं और एक में एक अलग है। या दो एक साथ आ गए, यानी कि ये आकृति उससे आप घुमाकर नहीं बना सकते। घुमाकर बनाएंगे तो भी एक लेयर में तो एक ही बचेगा, दो नहीं बच सकते एक साथ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, एक घन जिसकी बाहरी सतह पर लाल रंग है, दो इंच ऊंचा, दो इंच चौड़ा, दो इंच आर पार, यदि इसे बिंदु युक्त रेखाओं में दिखाए अनुसार एक इंच के घनों में काटा जाए तो दो साइड में लाल रंग के घनों की संख्या कितनी होगी। दो फलक रंगीन वाला सूत्र इसमें आपको यूज करना है। तो दो में अभी सूत्र लिखा था हमने यहाँ पर, ये रहा बारह एक्स माइनस दो, है ना। तो यहाँ सूत्र लगाएंगे आप बारह एक्स माइनस दो, बारह आ गए, यहाँ x की जगह आ जाएगा दो, दो में से दो गए तो जीरो, जीरो को बारह से गुणा करेंगे तो आ जाएगा जीरो। यानी अगर ऑप्शन में कहीं जीरो है तो वो इसका उत्तर आ जाएगा, यानी बी ऑप्शन आपका इसमें सही उत्तर होगा। और वैसे भी दो फलक की कह रहा है तो इसका मतलब ऐसे भी अपन पता लगा सकते हैं, जैसे ये शीर्ष है, ठीक है, और ये शीर्ष है, तो यहाँ जो शीर्ष पर जो घन बनता है उसकी कितनी फलक रंगीन होती है, तीन फलक रंगीन होती हैं। तो यहाँ एक ये बनेगा और एक ये बनेगा, यानी इसकी भी तीनों रंगीन, इसकी भी तीनों रंगीन, फिर इधर भी यही सेम सिचुएशन आने वाली है, यानी कि तीन फलक रंगीन ही आने वाली है सबकी। तो यहाँ पर जो दो फलक वाली बात पूछी गई है उसमें अपना उत्तर हो जाएगा शून्य। चित्र बनाकर भी हल कर सकते हैं और सूत्र से बहुत बढ़िया तरीके से हल कर सकते हैं।
नेक्स्ट है आठवां, छह सेंटीमीटर भुजा वाले घन को एक सेंटीमीटर भुजा वाले घनों में काटा गया है। काटने से पहले घन को नीले रंग में रंग दिया गया, तो कितने घन ऐसे होंगे जिनकी एक सतह नीली होगी और कोई भी सतह नीली नहीं होगी। तो वही है, सूत्र वाला सिस्टम ही लगाना है। एक सतह के लिए आप भी हमने बात किया था एक सूत्र छः एक्स माइनस दो की घात दो, ठीक है, तो छः आ जाएगा यहाँ पर, और यहाँ छः माइनस दो है, स्क्वायर है, छः है, वापस चार है, स्क्वायर है, चार चौक सोलह है, सोलह को आप छः से गुना करेंगे तो छतरंग छत्तीस के छः हासिल के तीन, छः छः एकम छः और तीन नौ, या नाइन्टी सिक्स, यानी सी ऑप्शन आपका इसमें सही उत्तर हो जाएगा। और कोई भी सतह नीली नहीं होगी, यानी बिना रंग वाले के लिए आपका सूत्र है x minus दो की घात तीन, तो छः में से दो गए और उसका Cube करना है, छः में से दो गए तो चार, अब चार को गुणा करना है तीन बार, चार से ही, चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, यानी आंसर आना चाहिए आपका चौंसठ, जो कि ए ऑप्शन में है, यानी फर्स्ट ऑप्शन ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा इसमें। इस प्रकार यहाँ आप सूत्र लगाएंगे और सूत्र के आधार पर आंसर आपका आ जाएगा, चाहे एक रंग वाला पूछा जाए, चाहे दो रंग, चाहे बिना रंग, चाहे तीन रंग, चाहे चारों अलग, ठीक है। अभी बात कर रहे हैं नौवें सवाल की। अपन एक घन की भुजा तीन इंच है और बराबर के 216 घनों में इसको बांट दिया गया है और हमें पता लगाना है कि जो छोटे घन आएंगे जब टुकड़े कर दिए गए तो उस घन की भुजा का माप क्या होगा। एक भुजा का माप यहाँ पर पूछा गया है। तो इस सवाल में देखिए किताब में आपके पास हो सकता है कोई अलग तरीका बताया गया हो, मैं यहाँ और उससे भी सरल तरीका आपके सामने मतलब प्रयास करूंगा कि आपको समझ में आ जाए। जैसे यहाँ पर परिमाप टोटल दे रखा है आपको 216, मतलब 216 घन दे रखी है और परिमाप तो आपको ज्ञात करना पड़ेगा। यहाँ एक भुजा दे रखी है एक घन की तीन इंच, ठीक है। तो जो बड़ा आ, आ, अपने पास घन है उसकी एक भुजा तीन इंच है, तो उसका आपको ज्ञात करना है परिमाप, वो कितना होगा और कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो आप जानते हैं, जैसे एक छोटी सी आकृति बनाकर ही मैं बता देता हूँ। हाँ, ओके, यहाँ आपके सामने एक घन बन गया अभी, है ना, और इसकी प्रत्येक भुजा है वो तीन इंच है। अब आपसे अगर पूछा जाता है कि इसका परिमाप कितना होगा, जैसे आयतन अगर पूछा जाता है तो तीन को आप तीन बार गुणा कर लेते, तीन इंटू तीन इंटू तीन। लेकिन अगर आपको परिमाप पूछा गया है तो परिमाप का मतलब हो गया इसके जो किनारे दे रखे हैं यहाँ पर, इन सब किनारों का माप कितना होगा, इनकी जो लंबाई है, चौड़ाई है, जो भी है, उनका टोटल योग कितना होगा। तो उसके लिए आपको पता होना चाहिए किनारे कितने हैं, क्योंकि घन है तो भुजाएं तो सारे के सारे किनारे हैं वो बराबर हैं, लेकिन किनारे कितने हैं, तो किनारे होते हैं बारह। आपको ये याद रखना, ये अगर इस सवाल में आपको समझ में आ गया तो फिर पूरा सवाल आपका क्लियर हो जाएगा। इस हिसाब से यहाँ पर बारह को किससे गुणा करना पड़ेगा आपको, तीन से, क्योंकि प्रत्येक भुजा है तीन है, तो ये हो गया टोटल छत्तीस। अब इस छत्तीस का आपको एक में कन्वर्ट करना, मतलब दो सौ सोलह टोटल है, उनमें से एक का कितना आएगा ये अगर ज्ञात करना है, एक का परिमाप कितना आएगा, तो इसके लिए आप करने वाले हैं काम दो सौ सोलह में आपको छत्तीस का भाग देना पड़ेगा। और छत्तीस का भाग कितनी बार जाएगा, तो छत्तीस में छः, मतलब काट के इनको हल कर सकते हैं अपन। जैसे पहले आपने भाग दिया छत्तीस में छह बार गया, इधर आपका भाग गया तीन, फिर इधर बच गए आपके तीन, तो छत्तीस हो गए। वापस से छत्तीस में छह का भाग चला गया आपका छह बार, यानी कि दो सौ सोलह जो टुकड़े किए गए थे उनमें से एक टुकड़े का, एक घन का जो परिमाप है वो आया आपके सामने छह। ओके, अब छह परिमाप हैं, आपको ज्ञात करनी है एक भुजा, एक भुजा चाहिए तो भुजाएं कितनी होती हैं, टोटल बारह होती हैं, तो बारह का भाग दे दो, एक का मान आ जाएगा। तो बारह का भाग देंगे छह में कितने बार जाएगा, पॉइंट पांच बार, या जीरो पॉइंट पांच कह लो, जीरो पॉइंट पांच। अब ऑप्शन में देखो जीरो पॉइंट पांच कहाँ है, तो फर्स्ट वाले ऑप्शन में है, तो फर्स्ट वाला ऑप्शन आपका सही उत्तर हो गया। इसमें और तरीका जो भी दे रखा है अगर वो समझ में आता है तो ठीक है, नहीं तो ये जो तरीका मैंने बताया है मुझे लगता है कि सबसे सरल है, ये आप याद रखेंगे तो बहुत अच्छे से सवाल हल कर पाएंगे। ओके, नेक्स्ट और लास्ट सवाल है आपका, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आपके सामने प्रश्न है, यदि एक घन को सत्ताईस बराबर भागों में काटा गया है और इस घन की दो सम्मुख या विपरीत सतहों को अलग-अलग रंगों में रंग दिया गया है और शेष चार सतहों को रंगहीन रखा गया है। जब ऐसा प्रश्न आ जाता है तो वहां आपको ध्यान रखना है कि वहां पर कोई भी सूत्र काम में आने वाला नहीं है, आपको चित्र बना के हल करना पड़ेगा। ये थोड़ी सावधानी रखनी है और इसको हल करना है। क्या आंसर आता है ये आपको बताना है। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, बारह है, नौ, पंद्रह और एक में से क्या आंसर आता है आपका। और प्रश्न क्या है वो समझ लेना आप पढ़ के अच्छे से, और आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। ओके, धन्यवाद।